वहीं सिदार्थ नगर के जिला स्पोर्ट्स स्टेडियम में आठवे अंतरास्टे योग दिवस के औसर पेक भव एक कारकरम कायजूत किया गया जहां मुक्यातिति के रूप में यूपी के आपकारी मंत्री निती नगरवाल पहुंचे इस औसर पर सांसर जगदंबी का पाल विधायक श्याम धनी राही जैप्रताप सी विनेश वर्मा सहित भारी संख्या में लोगों ने योग किया इस होसे प्रापकारी मंत्री निति अगरवाल मीडिया से बाचित करते वे कहा कि प्रतिक व्यक्ति को योग करना चाहिए यही एक माध्यम है कि जिससे स्वस्त निरोग रखा जा सकता है अब लोग इसके प्रतिक काफी जागरुक हो रहे हैं जिसके चलते पूरा विस्व अब योग दिवस मना रहा है इस बार करतल भड़ी से अनवादन करेंगे इसको नम्मरी परोड करेंगे इसके लिए भोग प्रता है तो यह अब यह तक ले आई हैं जाएं नहीं मैं तो मैंने तो जैसे कहा कि मुझे बहुत खुशी है कि आज दूसरी बार मेरा यहां पर आना हुआ है और आज आज अंतलाश्टी योग दिवस के अफसर पर मैं उपस्थित हूँ सभी के साथ योग किया है मैं तो वसे नियवी तोर पर योग करता भी हूँ लेकिन आज सभी के साथ में और खास्तर से एक जून योगा दिवस के अफसर पर आज आपके बीच में सभी के साथ मने योगा किया मुझे बहुत खुशी है और सिधार्द नगर आता हूं तो कि होता है बनाया जाता है मुझे खुशी है कि लोगों के प्रती जागरुकता आई है योग के प्रती और जिस तरीके से लोग जागरुक हुए हैं अपने स्वास्त के प्रती कि हमें रोज नियमित तोर पर योग करना है आज लोगों चाहते हैं कि हम सुबह सुबह अपने क्याम ऐसा करें जोस्त रहें तो योग एक ऐसा माध्यम है जो जिसको करने से हम स्वास्थ मिराई सकते हैं और अपने जीवन शहली को भी दुदारा का जो थीम था यूग फार हुमेनिटी तो यह सार्थक कैसे हो है तो या है कि हम कैसे अपने सभी सभी को एक जुट साथ में लेके सबको साथ में रखके आगे बढ़ें अपने देश में भी विश्व में भी सब लोग एक जुट को के humanity को आगे बढ़ाएं और योग एक ऐसा माध्यम है जिसको जो ना किसी धर्म संप्रदाय से रुता है योग तो हर व्यक्ति करता है तो इस योग के माध्यम से हम पूरी humanity को एक जुट कर सकते हैं और सबको एक साथ में लिए